ये लैपटॉप किसी भी लेवल की video editing करने में आपको हेल्पफुल होगा, लाइव जाएगा 4K क्वालिटी में, मजा आ जाएगा, इतना स्मूथ है, अपने आप में एक वर्क स्टेशन है। कॉन्फ़िगरेशन तो देख लो, कॉन्फ़िगरेशन है 11 जनरेशन कोर i9। अगर मैं इसके ग्राफिक कार्ड और इसके प्रोसेसर की बात कर लूं तो यही अपने आप में कम से कम 1 लाख रुपए का होगा। कहने वाली बात है, अगर कोई भी जंग आपको अगर जीतना हो तो आपके पास में वेपन्स बहुत अच्छे होने चाहिए। सिमिलरली अगर डिजिटल वर्ल्ड में कुछ अच्छा करना हो आपको तो आपका सबसे इंपॉर्टेंट वेपन आपका लैपटॉप बेस्ट होना चाहिए। आज के टाइम पे मार्केट में बहुत बड़ा मिथ है कि भैया हमको 30,000 से लेके 40,000 तक बहुत अच्छा लैपटॉप मिल जाएगा, बट मैं आपको पर्सनली बता दूं लैपटॉप तो इस रेंज में अच्छा नहीं मिलेगा। आजकल जो बच्चों को टेंथ इलेवन ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट्स होते हैं ना, सिंपल वाले, उनको ये रिकमेंड किया जाता है इस, इस प्राइस का लैपटॉप। तो देखिए अगर आपका नॉर्मल बजट है तो 40-50 हज़ार तक आप कस्टमाइज सीपीयू बनवाएं, ना कि लैपटॉप पे जाएं। बट हाँ, अगर आपको लैपटॉप पर जाना है तो आपका बजट थोड़ा सा इंक्रीज करना पड़ेगा, नॉट थोड़ा सा, अच्छा खासा इंक्रीज करना पड़ेगा। 60,000 से लेके आपका बजट आपको लेके जाना पड़ेगा 1 लाख तक और उससे ज़्यादा भी। अगर इतना आपका बजट जा सकता है तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि मैं यहाँ पर 30 40 50 हज़ार के लैपटॉप को रिकमेंड करने वाला नहीं हूँ। अगर आपका बजट नॉर्मल है तो आप ये सिस्टम वाला वीडियो जो मैंने बनाया था कि बेस्ट सिस्टम कौन सा है, सॉरी इस पर लैपटॉप लिखा हुआ है बट हाँ अंदर मैंने सिस्टम ही रिकमेंड किया हुआ है, तो सिस्टम कौन सा है आप वो वीडियो देख सकते हो। नहीं तो फिर आप इस वीडियो को देखिए और इस वीडियो में महंगे लैपटॉप्स की बात करूंगा जो सच में काम करते हैं। अच्छा, सबसे बड़ा क्वेश्चन जो हमारे बीच में आता है वो क्वेश्चन पता है क्या है आपको? हमारे बीच में एक क्वेश्चन आता है जब भी हम लैपटॉप लेने जाते हैं, कहीं भी जाते हैं, तो हमसे दुकानदार शॉपकीपर क्या पूछ लेता है, भैया रिक्वायरमेंट क्या है। और जब ये रिक्वायरमेंट क्या होती है ना तो हमें पता ही नहीं होता हमारी रिक्वायरमेंट क्या होती है। अगर मुझसे भी क्वेश्चन रैंडमली पूछा जाए ना कि अच्छा चलो आप इन्फ्लुएंसर हो, आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, आप तो मैं खुद बताने में हेजिटेट हो जाऊंगा, मुझे नहीं पता यार कब किस सॉफ्टवेयर को खोलना पड़े। इसी बात को डिटेल में समझने के लिए मैं आपको समझाता हूँ रिक्वायरमेंट हमारी क्या होती है और क्यों हमें हैवी हाई कॉन्फ़िगरेशन मशीन पे जाना चाहिए रादर देन बेसिक मशीन पे। देखो हमारा जो वर्क स्कोप होता है ना, ये किसी भी डिजिटल क्रिएटर की बात कर रहा हूं मैं, तो सबसे पहले हमको चीज लगती है हम रिकॉर्डिंग करने की। अब आप में से बोलोगे कि यार भाई हमको रिकॉर्डिंग करना ही है, नहीं, आपको रिकॉर्डिंग करना पड़ेगी क्योंकि जो टेक्निकल वीडियोस बनाते हैं वहां पे आपको खुद का इन्वॉल्वमेंट देना पड़ता है। तो रिकॉर्डिंग कितने टाइप की होती है, तो जैसे अगर दूसरे इन्फ्लुएंसर से सभी आजकल किसी भी डोमेन में सबसे अच्छा तरीका पढ़ाने का है पीपीटी के साथ में कैमरा और ओबीएस के साथ, ये कॉम्बिनेशन से आप बहुत अच्छे से पढ़ा सकते हो। देखिए ये वीडियो में आप देख रहे हो ना, इस वीडियो में मैंने यही बताया है कि आप कैसे इस तरीके का वीडियो बना सकते हो। अधिक से अधिक इन्फ्लुएंसर, जितने इन्फ्लुएंसर है इस टाइप का वीडियो बनाते हैं, राइट। अब हम बात करें पीपीटी पे जूम पढ़ाना, ये तो बहुत कॉमन है, हर कोई पढ़ा रहा है और कैमरे के साथ में पढ़ा रहा है।
एक टाइप का बहुत बेसिक वीडियो है कि डायरेक्टली आप बैठ गए, कैमरे पे रिकॉर्ड करा और आपने यहाँ पर अपने डीएसएलआर से रिकॉर्डिंग कर ली सिंपल बैठ के। बट यहाँ पर भी एडिटिंग करते टाइम, क्योंकि आप सिंपल डीएसएलआर से रिकॉर्डिंग करते हो तो वो एचडी क्वालिटी में होती है या फिर होती है 4K क्वालिटी में। एचडी 60 फ्रेम रेट पर अगर आप देखोगे ना तो इतना हैवी कॉन्फ़िगरेशन हो जाता है कि आराम से रेंडर ही नहीं हो पाएगा, बहुत मेहनत लगेगी। अगर आपको गेम खेल के वीडियो बनाने तो भैया इस पे इतना ज़्यादा ग्राफिक कार्ड, इतना ज़्यादा सीपीयू यूटिलाइजेशन यूज होगा ना, आपको बेसिक में तो काम ही नहीं चलेगा, गेम ही नहीं चलेंगे हमारे। तो ये सारे तरीके हैं हमारे रिकॉर्डिंग करने के। तो being a influencer, being a digital creator, आपको रिकॉर्डिंग तो करनी ही पड़ेगी। आगे बढ़े, अब हम बात करें एडिटिंग की। सॉफ्टवेयर कौन से यूज करते हैं? प्रीमियर प्रो, वंडरशेयर फिल्मोरा और ऐसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर हम लोग यूज करते हैं। इन सॉफ्टवेयर में भी आगे जो रिकॉर्डिंग के तरीके थे उनको यहाँ पर डाके एडिट करने में भी हालत खराब हो जाती है सिस्टम्स की, अच्छे से एडिटिंग नहीं हो पाती। और अगर हम बात करें कि हमको जब रिकॉर्डिंग करना है, एडिटिंग करना है, तो एडिटिंग करने में अगर हमने क्रोमा से वीडियो शूट करा तो एलिमेंट ऐड करना, वीडियो ऐड करना, अगेन सीपीयू यूटिलाइजेशन बहुत हाई होता है। तो ये सारी चीज़ें हमारी एक रिक्वायरमेंट का पार्ट बन जाती है। उसके बाद हम बात करें कि लाइव जाना। देखिए बहुत सारे लोग लाइव जाते हैं। अब लाइव जाने के पीछे एक छोटा सा मिथ है, शायद बहुत से लोगों ने बताना ही नहीं चाहा कभी। देखो जब भी आप लाइव जाते हो ना तो आपको दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है। इस सिस्टम पे अगर हम लाइव जा रहे हैं तो हमको दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट है। सबसे पहले तो हमारे इंटरनेट की, इंटरनेट में अपलोडिंग स्पीड और डाउनलोडिंग स्पीड, इन दोनों की जरूरत पड़ती है, है ना। अपलोडिंग स्पीड और डाउनलोडिंग स्पीड दोनों की जरूरत पड़ती है। हमारे पास जो नॉर्मल, नॉर्मल जो वो लगे होते हैं ना ब्रॉडबैंड कनेक्शन, उसमें सिर्फ और सिर्फ हमको मिलती है डाउनलोडिंग स्पीड, अपलोडिंग स्पीड नहीं मिलती। तो आपकी अपलोडिंग स्पीड भी कम से कम 50 एमबीपीएस होनी चाहिए, है ना। एक तो ये रिक्वायरमेंट होगी इंटरनेट की। दूसरी रिक्वायरमेंट क्या होती है हमारे हार्डवेयर सिस्टम की। ये लोगों को पता ही नहीं होता। लोग क्या सोचते हैं, यार इतना अच्छा नेट ले लिया, अपलोडिंग अनलोडिंग स्पीड बढ़ा दी, पर अब सिस्टम नहीं अच्छा है। तो उनका क्या होता है कि ये सिस्टम, ये इंटरनेट तो कैपेबल है अपनी एचडी क्वालिटी को सेंड करने में, बट ये सिस्टम नहीं बना पा रहा है एचडी क्वालिटी, फ्रेम रेट नहीं जनरेट कर पा रहा है। तो यहाँ पर बहुत बड़ा लैक हो जाता है। तो लाइव में सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है क्योंकि उनका सिस्टम ही कैपेबल नहीं है एचडी क्वालिटी में। 1080 में 30 फ्रेम रेट, 60 फ्रेम रेट, 50 फ्रेम रेट पे यहाँ से मिल तो रहा है पर यहाँ से भेजने में तो क्वालिटी बन के नहीं आती। तो लोगों को लगता है अरे यार इंटरनेट वाले के पीछे पड़ जाते हैं। नहीं, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब हम बात करें ओबीएस, जब लाइव जाते हैं तो हमें ओबीएस चलाना पड़ता है। अब ओबीएस चलाना है तो उसमें कैमरा भी चलाना है, माइक भी चलाना है, बहुत सारे सॉफ्टवेयर भी ओपन कर लेते हैं, क्रोम भी ओपन करते हैं, पीपीटी भी ओपन करते हैं, वन नोट भी ओपन करते हैं। इतने सारे सॉफ्टवेयर को एक साथ रन करने के लिए दमदार कंप्यूटर की जरूरत पड़ती है। चलिए मैं अब आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ और सीधे आपको लेके चलता हूँ सिस्टम के पास में, जो ये सारा काम बहुत हंसते खेलते कर सकते हैं।
अगेन ये वीडियो थोड़े महंगे लैपटॉप को रिकमेंड करता है, सस्ते की खोज में आए हो तो यहीं से इसको ड्रॉप कर दो, ज़्यादा बेहतर रहेगा। और अगर आपको लगता है कि इस वीडियो से आपको वैल्यू मिलने वाली है या वैल्यू मिल चुकी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। पहला जो लैपटॉप है मैं आपको डायरेक्टली अमेजॉन पे रिकमेंड करता हूँ। तो अमेजॉन पर अगर आपको जो भी लिंक मैं शेयर कर रहा हूँ, थोड़े टाइम बाद इस वीडियो को अगर एक साल बाद भी देखोगे ना आपको, तो मैं वो लिंक अपडेट करता चलूंगा, नए लैपटॉप्स अपडेट करते चलूंगा। आज मुझे ये पांच लैपटॉप अच्छे दिख रहे हैं, कल मुझे कुछ और अच्छा मिलेगा। तो ये वीडियो पे जो रिकमेंड कर रहा हूँ वो ठीक है, पर पहले आप डिस्क्रिप्शन में जाके वो लिंक पे क्लिक करके देख लीजिएगा, ठीक है। तो हमारा जो पहला लैपटॉप है, पहला लैपटॉप हमारा है लेनोवो का आईपैड है, इलेवेंथ जनरेशन, इलेवेंथ जनरेशन लैपटॉप है। और इस लैपटॉप को अगर आप लेने जाओगे, सिक्सटीन जीबी की हमको मिल रही है रैम और पाँच सौ बारह S S D hard disk. देखो S S D hard disk बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ये लैपटॉप आपको sixty one thousand eight hundred ninety rupees में मिल रहा है, बहुत अच्छा लैपटॉप है। ये सबसे बेसिक लैपटॉप मेरे हिसाब से है इस सीरीज में पांच लैपटॉप के, मतलब बेसिक मतलब ये काम आपका सारा कर देगा। बट मैं ये लैपटॉप रिकमेंड करता हूँ रिकॉर्डिंग के लिए, है ना। ये लैपटॉप मैं नहीं रिकमेंड कर रहा एडिटिंग के लिए। अगर आपको बहुत अच्छी एडिटिंग, क्रोमा एडिटिंग और इस पर फोकस करना है, फास्ट एडिटिंग पे फोकस करना है, तो ये लैपटॉप नहीं रिकमेंड करूंगा। बट हाँ, इसमें बेसिक एडिटिंग जैसे लेक्चर रिकॉर्ड किया, उस पर कट लगाना है और एक्सपोर्ट करना है, आराम से हो जाएगा, ठीक है। बट ऐसा जैसे बहुत एनिमेशन आ रहे हैं, ये एलिमेंट एलिमेंट आ रहे हैं, ऐसा नहीं। जैसे मेरा ये वीडियो आराम से इसमें एडिट हो सकता है, जो आप देख रहे हो ना ये वीडियो इसी इसी टाइप के लैपटॉप में एडिट हो सकता है। बट कुछ मेरे वीडियोस देखे होंगे आपने जो बहुत सारे एलिमेंट्स और क्रोमा पे रहते हैं, वो नहीं हो पाते, उसमें टाइम लगता है, हो तो जाते हैं बट टाइम लगता है। चलिए दूसरा लैपटॉप हम बात करें तो ये दूसरा लैपटॉप है हमारा AMD Ryzen five four six double zero H, right. ये लैपटॉप भी मैं कहूंगा कि ये लैपटॉप पर आप बेसिक एडिटिंग, अच्छी सी रिकॉर्डिंग कर सकते हो, बट एडवांस लेवल की एडिटिंग के लिए और gaming के लिए ये लैपटॉप थोड़ा सा फीका पड़ेगा। हाँ, बट इसके अलावा इस पे आप वो सारे काम कर सकते हो। फर्क देखो, वो इंटेल का था और ये हमारा है AMD Ryzen, Ryzen का प्रोसेसर है, बहुत फर्क है दोनों में। बट हाँ, डेफिनेटली ये उससे बेटर है, इसलिए आगे है। और सिक्सटी सेवन थाउजेंड का है। देखिए हमारा जो ये तीसरा लैपटॉप है, ये लैपटॉप है, ये टच स्क्रीन लैपटॉप भी है। तो इसमें अगर आप डुअल स्क्रीन का सेटअप लगा लो, इस लैपटॉप को ऐसा पलटा कर ऐसा पेन टैब यूज कर सकते हो, तो ये वर्क करेगा, बहुत अच्छे से करेगा पावर पॉइंट पे। तो ये लैपटॉप की ये खासियत देखिए। और ये बजट है अस्सी हज़ार रुपये का लैपटॉप है। आ, बाकी सारी चीज़ें बात करूँ तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस उस वाले से नहीं है, बट हाँ इसमें आप बहुत सारी चीज़ें थोड़ी सी अपग्रेड वर्जन है, इलेवन जनरेशन है, आई सेवन इलेवन जनरेशन है, सोलह जी बी का आपको रैम मिल जाएगा, वन टी बी की S S D hard disk है, स्पेस बहुत अच्छा है इसके अंदर, Windows ten full H D display है, तो क्वालिटी आपको बहुत अच्छी दिखेगी। तो यहाँ ये लैपटॉप कुछ हद तक बहुत अच्छा काम करेगा as compare to others. But इसका बेस्ट पार्ट है कि आपको पेन टैब लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये खुद में टच स्क्रीन लैपटॉप है। चलिए चौथा लैपटॉप जो हमारा है, ये लैपटॉप वाकई में मुझे कुछ अच्छा लगा, यूनिक लगा। अगर आपको भी ऐसे कुछ यूनिक डिवाइस और अच्छे अट्रैक्टिव डिवाइस खरीदने के लिए मन करता हो, जैसा मेरा अक्सर मन करता है कि मैं हमेशा ऐसे फैंसी डिवाइस यूज़ करूँ, तो ये लैपटॉप आपके सारी नीड को पूरा करेगा। ये मैकबुक से ज़्यादा अच्छा लगता है देखने में भी, इसको मैंने काफ़ी यूज़ किया। मेरे ये देखिए जितने भी सिस्टम के बारे में आपको बता रहा हूँ ना, मैंने कहीं ना कहीं अपने क्लाइंट को रिकमेंड किया, उन्होंने यूज़ किया, उसके बाद मैंने दिया। मैं किसी और फीडबैक के बेसिस पे काम नहीं करता, मैं अपने फीडबैक जनरेट करता हूँ तभी जाके इस चीज़ पे आता हूँ। मैं बात कर रहा हूँ core i seven eleven generation. अगर ये सिर्फ प्रोसेसर खरीदने जाओगे ना अपने सी पी यू के लिए, तो ये तीस हज़ार का तो सिर्फ ये होता है। तो ये वर्थ है, ऐसा नहीं कि वर्थ नहीं, ये वर्थ है सारी चीज़ें। इनमें ग्राफिक कार्ड्स लगे हुए, देखिए इसमें ग्राफिक कार्ड आपको मिल जाएगा। अब है ना इस लैपटॉप की जो खासियत है ना, मैं आपको बताता हूँ कि इसमें आपको दो स्क्रीन मिलती है, है ना। ये जैसे ओपन होता है तो ये देखो ये ऊपर उठ के आ जाएगी ये स्क्रीन, ये वाली स्क्रीन ऊपर उठ के आ जाएगी, और यहाँ पर ये एक अलग डिस्प्ले है और ये अलग डिस्प्ले है। तो आपको दोनों चीज़ें, दो टास्क आप इजीली देख सकते हो। तो ये बहुत अच्छा वर्क करेगा ओबीएस और इनके साथ में। तो डेफिनेटली ये लैपटॉप आप ले सकते हो। हालांकि ये छोटी screen as a pen tab touch screen भी है, तो आप उसको प्रॉपरली एज अ पेन टैब भी यूज़ कर सकते हो। पर बहुत ज़्यादा मैं इसको, तो आपको पहले इसको खुद से भी ठोक बजा के देखना पड़ेगा। मैं इसको फुल्ली एकदम से कॉन्फिडेंटली नहीं बोल सकता, बट हाँ बहुत डिलाइटली यूज़ करने वाला है। तो अगर आपके पास में बजट अच्छा है और थोड़ा सा फैंसी लेवल पे जाना चाहते हो तो ये लैपटॉप आप ले सकते हो। जो हमारा आखिरी और सबसे best laptop है, इसकी प्राइस देख के तो आप भी थोड़े ऐसे हो गए होंगे, एक लाख अस्सी हज़ार का लैपटॉप है। बट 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 मैं आपको बता दूं, आज के टाइम का सबसे अपडेटेड लैपटॉप में से एक है ये, eleventh generation core i nine है ना। इसके प्रोसेसर की ही कॉस्ट अगर आप मार्केट में लेने जाओ तो चालीस हज़ार का सिर्फ प्रोसेसर है। इसमें आपको ग्राफिक कार्ड है, कितने जीबी का, एट जीबी का। तो मतलब आप मान के चलो बहुत हेवी और बहुत सब कुछ है इसमें, आप सब कुछ कर सकते हो। मतलब ऐसी कोई चीज़ अभी तक, मतलब मैं आपको बताऊं ना, ये अपने आप में एक वर्क स्टेशन है। जो आप देखते हो ना बहुत सारे लोग वर्क स्टेशन खरीदते हैं महंगे महंगे, ये उसमें से एक है। तो यहाँ पर आप हर वो चीज़, आप एक प्रो लेवल की आफ्टर इफेक्ट जितने सब सॉफ्टवेयर चलाना चाहते हो, सारी चीज़ें आप इस पर बहुत अच्छे से कर सकते हो। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा, अगर बजट अच्छा है तो ये ले लो, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। इसमें आपके सारे दुख दर्द, मतलब आने वाले दस सालों तक तो आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी अगर आपने सही तरीके से यूज़ किया है। हाँ, मैं एक और चीज़ आपको रिकमेंड करना चाहूँगा कि एंटीवायरस अगर आप जेन्युइन विंडोज़ लेते हो तो ज़रूरत नहीं है, बट आपको थोड़ा सा प्रिकॉशंस रखनी पड़ेगी। जो चीज़ें आप डाउनलोड करते हो ऑथेंटिक साइट से डाउनलोड करो, क्योंकि अगर गलती से वायरस आता है तो अच्छे अच्छे लैपटॉप को स्लो कर देता है। तो वायरस से थोड़ा बचने के लिए आप हमेशा कोशिश करिएगा। इसके अलावा ये लैपटॉप तो है ही है, आपको मैं सीपीयू का रिकमेंडेशन भी इस वीडियो के माध्यम से दे चुका। इनमें से आपको चयन कर लीजिए। देखिए सस्ते पे जाना हर बार अच्छा सॉल्यूशन नहीं होता, इसीलिए मैं आपके सामने बेस्ट सॉल्यूशन लेकर आया हूँ। मैं वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और समय समय के साथ साथ मैं इस लिंक को अपडेट करता रहूंगा ताकि जो भी बेस्ट प्रोडक्ट है वो मेरे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, और अगर आपको कोई डाउट आता है या कोई आपके सजेशन है और कोई रिकमेंडेशन है तो प्लीज़ इस इस वीडियो में कमेंट के द्वारा आप मुझे बताएं।
मैं इसे अपने डिस्क्रिप्शन में ऐड करूंगा। Thank you so much for watching.